अगर आप बिना आधार सेंटर जाए अपने आधार कार्ड में पिता या पति का नाम चेंज करना चाहते हैं तो आप बिना आधार सेवा केंद्र जाए online घर बैठे अपने आधार कार्ड में पिता या पति का नाम चेंज कर सकते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो आधार सेंटर के बार बार चक्कर लगाते हैं, फिर भी उनके आधार कार्ड में पिता या पति का नाम चेंज नहीं हो पाता है। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप घर बैठे बहुत ही आसान तरीके से अपने आधार कार्ड में पिता या पति का नाम online चेंज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और आपको गूगल में लिखकर सर्च करना होगा my Aadhaar dot U D I dot G O V dot in. ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं my Aadhaar dot U D I dot in. आपको इतना लिखकर सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद वेबसाइट इस तरह से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा लॉग इन, ठीक है। तो जैसे आप लॉग इन पर क्लिक करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आप अपना आधार नंबर डालेंगे। नीचे आपको यहाँ पर एक कैप्चा कोड मिलेगा, इसे आप यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपके आधार कार्ड में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी सेंड होने के बाद आप यहाँ पर अपना ओटीपी डालेंगे, उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपकी डिटेल इस तरह से ओपन हो जाएगी। अगर आप अपने आधार कार्ड में पिता या पति का नाम चेंज करना चाहते हैं बिना आधार सेंटर जाए तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अपडेट आधार online, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू अपडेट आधार, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा name, date of birth, gender, address. ये आप सब कुछ online अपडेट कर सकते हैं। आप अपने आधार कार्ड में नाम को दो बार अपडेट कर सकते हैं और डेट ऑफ बर्थ को एक बार अपडेट कर सकते हैं और जेंडर को भी एक बार अपडेट कर सकते हैं और एड्रेस आप कई बार अपडेट कर सकते हैं। तो हम अपने आधार कार्ड में पिता या पति का नाम चेंज करना चाहते हैं तो सबसे लास्ट में हमें ऑप्शन मिलेगा एड्रेस, इस पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद हमें सबसे लास्ट में ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू अपडेट आधार, इस पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपकी जो भी करंट डिटेल्स है यहाँ पर आपकी सभी डिटेल आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है केयर ऑफ। अगर आप अपने आधार कार्ड में पिता का नाम चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप पिता का नाम फिल करेंगे। अगर आप अपने आधार कार्ड में पति हस्बैंड का नाम चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अपने हस्बैंड का नाम फिल करेंगे। पिता या पति का नाम डालने के बाद इसके बाद आपका नीचे हिंदी में ऑटोमेटिक नाम आ जाएगा। अगर यहाँ पर आपका हिंदी में नाम गलत आ रहा है तो आप गूगल इनपुट टूल के जरिए से अपने हिंदी को नाम सही कर सकते हैं। इसके बाद हाउस बिल्डिंग अपार्टमेंट का यहाँ पर आप नाम फिल करेंगे तो आपका जो भी हाउस बिल्डिंग अपार्टमेंट का नाम है उसे यहाँ पर आप फिल कर दीजिए। इसके बाद देखिए नीचे आपका हिंदी में ऑटोमेटिक नाम आ जाएगा। इसके बाद आपका जो भी स्टेट रोड लैंड है उसे यहाँ पर आप फिल करेंगे। इसके बाद आपको अपनी एरिया लोकेलिटी सेक्टर को यहाँ पर फिल करना है तो आप जिस एरिया लोकेलिटी सेक्टर में रह रहे हैं उसे यहाँ पर आप फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप अपनी एरिया का पिन कोड डालेंगे। आपके एरिया में जो भी आपका पिन कोड है उसे यहाँ पर आप फिल करेंगे।
एरिया का पिन कोड डालने के बाद अब यहाँ पर आपको अपने विलेज टाउन सिटी को सेलेक्ट करना है। तो आपका जो भी विलेज टाउन सिटी है उसे यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप अपने विलेज टाउन सिटी को यहाँ पर देख सकते हैं, उसे आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपका जो भी गांव, कस्बा, शहर है यहाँ पर हिंदी में नाम आ जाएगा। अगर यहाँ पर आपका हिंदी में नाम गलत आ रहा है तो आप गूगल इनपुट टूल के जरिए से यहाँ पर आप उसे सुधार सकते हैं। अब यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक पोस्ट आ जाएगा, आपका जो भी पोस्ट ऑफिस है यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पे आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाएगा और यहाँ पर जिले का नाम हिंदी में आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर एक नीचे ऑप्शन मिलता है मैनुअल अपलोड। यहाँ पर आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। अगर आप अपने Aadhar card में online घर बैठे बिना आधार सेंटर जाए अपने Aadhar card में पिता या पति का नाम चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक वैलिड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है सेलेक्ट वैलिड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाता है आधार लेटर। अगर आपके पास आधार लेटर है तो यहाँ पे आप आधार लेटर को सेलेक्ट करेंगे। अगर आपके पास एड्रेस सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे आप एड्रेस सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। अगर आपके पास आर्म लाइसेंस है तो यहाँ पर आप आर्म लाइसेंस को सेलेक्ट करेंगे। बैंक स्टेटमेंट और पासबुक को यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। और भी यहाँ पर देखिए आपको अलग अलग प्रकार के यहाँ पे डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं। अगर आपके पास कास्ट एंड डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो आप उसे भी अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास सर्टिफिकेट विलेज पंचायत वाइज जो प्रधान जो मुखिया होते हैं, अगर आपके पास उनका कोई सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे आप उसे भी अपलोड करके अपने Aadhar card में बिना आधार सेंटर जाए पिता या पति का नाम चेंज कर सकते हैं। और भी यहाँ पर देखिए आपको सर्टिफिकेट के ऑप्शन मिल जाते हैं, तो आपके पास इसमें से जो भी डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट को यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको कई प्रकार के यहाँ पे डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं। नरेगा कार्ड, अगर आपके पास नरेगा कार्ड है तो यहाँ पे आप नरेगा कार्ड को भी अपलोड करके अपना एड्रेस, पिता या पति का नाम चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको कई प्रकार के यहाँ पर डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं, वोटर कार्ड, वाटर बिल। तो आपके पास इसमें से जो भी डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट को यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। तो मेरे पास बैंक स्टेटमेंट है तो यहाँ पर मैं बैंक स्टेटमेंट को सेलेक्ट करूंगा और इसे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए आप ओके पर क्लिक करेंगे और ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा व्यू डिटेल्स, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू टू अपलोड, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैंने स्टेटमेंट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। आपने जो भी डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट किया है यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपने अपने Aadhar card में जो भी अपडेट किया है यहाँ पर आपकी पूरी डिटेल आ जाएगी। तो आपका जो भी नया एड्रेस है यहाँ पर देखिए आपका नया एड्रेस आ जाएगा और यहाँ पर आपका जो भी नया पता है यहाँ पर हिंदी में आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर दोनों जगह पर क्लिक कर देना है और दोनों जगह पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपकी डिटेल इस तरह से ओपन हो जाएगी। अगर आप बिना आधार सेंटर जाए Aadhar card में पिता या पति या अपना एड्रेस चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको online पचास रुपये पे करने पड़ेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर आपको आई हेयर बाई पे यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मेक पेमेंट, इस पर आप क्लिक करेंगे।
मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद आपका पेमेंट मेथड इस तरह से ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको ऑप्शन मिल जाएगा क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड। अगर आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से अपना पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप अपना कार्ड नंबर डालेंगे, यहाँ पर एक्सपायरी डेट डालेंगे और यहाँ पर आप सीवीवी कोड डालेंगे और यहाँ पर आपके कार्ड पे जो भी आपका नाम है उसे यहाँ पर आप फिल करेंगे। उसके बाद आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपके बैंक अकाउंट में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। यहाँ पर आप अपना ओटीपी डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा कंप्लीट पेमेंट, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा पचास रुपये का पेमेंट है वहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। जैसे आपका पचास रुपये का पेमेंट हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट, इस पर आप क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी। आप इस पीडीएफ फाइल को ओपन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस पीडीएफ फाइल को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसे आप पचास रुपये का पेमेंट कर देते हो, उसके बाद देखिए आपने अपने Aadhar card में जो भी करेक्शन किया है वो लगभग सात दिनों के अंदर अपडेट हो जाएगा। लेकिन आपको ध्यान देना है आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया है वो सही होना चाहिए। अगर आपका डॉक्यूमेंट सही होगा तो सात दिनों के अंदर आपके Aadhar card में करेक्शन सही कर दिया जाएगा। अगर आपका डॉक्यूमेंट गलत होगा तो आपकी रिक्वेस्ट को कैंसिल कर दिया जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप बिना आधार सेंटर जाए अपने Aadhar card में पिता या पति का नाम चेंज कर सकते हो। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद तो लाइक कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।